सूरे ग्रहन के बाद कुरोना होगा कौरंटीन क्या दूर होगी महमारी आपकी राशी पर कैसा होगा असर सूरे ग्रहन में क्या करें क्या ना करें इंसान और धर्ती के लिए कितना विनाशकारी ग्रहन के असर से कैसे बचें ये ग्रहन भयंकर है तो साल के सबसे बड़े और एहम दिन एबीपी गंगा की महा कवरिज लगातार जारी है सालोबाद देश में भयंकर सूरिग्रहन का योग बन रहा है जिस पर एबीपी गंगा जोतिशचारियों के साथ चर्चा कर रहा है और उन लोगों को सावधान कर र हैं सूरिग्रहन लग चुका है जो दोपहर एक बच कर उन्चास मिनट पर खत्म होगा ग्रहन की जो अवधी है कुल तीन घंटे 30 मिनट की होगी जिसका सूतक अभी चल रहा है जो कि ग्रहन के साथ ही खत्म होगा भारत में इस सूरिग्रहन का कितना असर है इस पर एबीपी सामने हैं पहली तस्वीर ओमान की है दूसरी तस्वीर जम्मू की है और तीसरी तस्वीर हम आपको दुबई की दिखा रहे हैं ओमान और दुबई में जो सूरी ग्रहन है वो देखिए थोड़ा सा जो सूरी का हिस्सा है दाहिने तरफ वो ढखा सा दिखने लगा है वहीं जम् का दौर शुरू हो गया है और देखे तीन तस्वीर आपके सामने पहली तस्वीर ओमान की है दूसरी तस्वीर जम्मू से सीधी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं और तीसरी तस्वीर आपके सामने दुबई की है जो इस वक्त सीधी आपको दिख रही है तो साल का सबसे परतवासी हैं उनके लिए क्या परिस्थितियां उस पर लगतार बाचीत चल रही है और बाचीत में निकल कर आया कि चार राशियों के लावा आठ राशियों के लिए ये ग्रहण सही नहीं है लेकिन फिर भी जिन राशियों के लिए ग्रहण सही नहीं है जिनके ग्रहवक्री हैं उनको भी कहीं न कहीं किसी शित्र में फायदा मिल सकता इसलिए बहुत जादा निराज होने की जरूत नहीं है लेकिन हाँ सावधानी हटी तो फिर ये ग्रहन आपके जीवन पर भी लग सकता है और तस्वीरे आनी शुरू हो गई देखें सीधी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं और सवाल कई है कि क्या सूरु ग्रह न से महा मारी दूर होगी अब दुनिया के अलग अलग देशों से दिखना शुरू हो गया है वह किस तरीके की अगले 14 दिसमबर तक बनाएगा उन पर भी लगातार हम चर्चाएं कर रहे हैं और सीधे अपने पैनल की तरफ रुक करते हैं जहांपर हमारे साथ खास महमान लगातार बने हुए हैं पूजा भाटिया जी स्केतिवारी जी के दुबे पदमेश जी लगातार मारे साथ बने हुए हैं आचारी पदमेश जी सवाल यही है कि अब ग्रहन की जो तस्वीरे हैं वो आनी शुरू हो गई हैं ऐसे में ग्रहन को लेकर बहुत जादा उत्साय रहता है कुछ लोग जो तारा मंडल हैं वहाँ चले जाते हैं कुछ लोग विसेश तरीके के चश्मे खरीद लेते हैं कि हम अ लगने आँखों से यानि खुरी आखों से ग्रहन को नहीं देखना चाईए हैं जहां तक अभी परशन चल रहा था कि विग्यान और जोतिस का क्या आपस में रिष्टा नहीं है, है, विग्यान और अध्यात्म का समन्मे ही जो तिस है, विग्यान भहतिक्ता को ले करके चलता है, यद्यफ विग्यान ने अभी जो करोना आया, बड़े देश है, उन्हों ने उसके लिए कहीं भी किसी प्रकार का वैज्यान को ने कोई भी छीज ठोस नहीं निकाल पाई, जबकि हमारे देश के पंचांग करताओं ने, देश के जोसियों ने वर्ष के प्रारम में ही इस पस्ट रूप से कहा था, कि कई लाख लोग इस वर्ष अकालमरत के सिकार होंगे, जो ग्रे इस्टिया है, छेचे ग्रों के साथ वर्ष का प्रारम है, ग्रेन का प्रा नाम पूरे 2020 में होगा, बिमारी का नाम नहीं था, लेकिन यह था या तो महामारी होगी, या प्राक्तिक दुर्गट्टाएं होगी, यह सारी सीजे भविष में, यानि दैवेक और दैख, दोनों चीजों पर जोतिस काम करता है, विज्ञान और अध्यात्म का इसलिए उसे यह कहा जाता कि सबन्न है, तो जो आपका प्रिश्ण है, उसके दृष्ट से इस पर अंकुस्त तोर लगेगा, ग्रण का जो प्रभाव दिखने लगा है, लेकिन सबसे बेतर यह है कि APP गंगा देखे, उस पर पूरा ग्रण का नए आँखों को खतरा रहेगा, और पूरा इ मुझे ग्रण यह देखना है, तो एक चांदी की ठाली ले ले, पहले एक परमपरा थी, चांदी के ठाली में पानी भर लेते थे, फूल की ठाली में पानी भर लेते थे, उस पर ग्रण की जो छाया पड़ती थी, उसको आप देखते थे, तो इसी प्रकार से टेलिवीजन प बात करें ब्रिजगाट की बड़ी संख्या में लोग गंगा इसनान करने के लिए जा रहे हैं लेकिन कुछ राश्यों पर होता है कि जिने बिल्कुल ग्रहन नहीं देखना है तो जिन लोगों को नहीं देखना है वो गंगा इसनान करने जाएंगे गलती से ग्रहन दिख गया तो तो क्या ऐसे लोगों को बिल्कुल बाहर नहीं निकलना चाहिए निकल सकते हैं अपनी आखों से न देखें और अगर दिख भी गया तो उसके अनिष्ट का उपाय ही सास्त्रों ने गंगा आसना दान जपाराधना देवाराधना इत्यादि बतलाया है तो इसलिए जा सकते हैं बिल्कुल जा सकते हैं लेकिन वो डिरेक्ट देखने से बचें और सास्त्रों का ये भी आदेश है कि जिन जिन राश्यों के लिए ग्रहन अच्छा नहीं है उनको सूर्य ग्रहन किसी भी रूप में देखने से आवसे ही बचना चाहिए बिल्कुल पूजा भाटिया जी कौन कौन से ऐसी राश्या है जो सूर्य ग्रहन देखने से किसी भी तरीके से बचें कि देखें सूर्य ग्रहन वैसे ही किसी भी राशी को देखना सवभात नहीं है ग्रहन तो नंगी आँखों पर डेखना भी था एइभाइबल नहीं है अगर आप गल्टी से ग्रहन देख लेके हैं तो सिंटा करने की बिल्च भी चरूरत नहीं है ग्रहन समाकती के बाद नान करके ओम शूर्या नमच और मंत्रों का जाफ करते रहें ग्रहन साल में और बाद में आप अलाज आजी दान कर सकते हैं अगर हम राश्यों की बात करते हैं, तो किकी भी इंसान की जनम कुंडली के विसाथ से इसे अधिक या कम परभाद करता है, अगर आपकी कुंडली स्ट्रॉंग है, इसमें बशाएं अच्छी चल रही है, तो आपका ग्रहन का इतना नकारतमत प्रभाव नहीं पड़ेगा, लेकिन यदि आपकी राभू की या फेटु की या सूरे की दसाएं चल रही है, ग्रहन योग की पंडली है आपकी, और साथ ही आपका सूरे प्रिविश है, चन्रमा प्रिविश है ग्रहन में, तो इस तरहा क के लोगों को जादा प्रभाव कर सकता है सूरे ग्रहन का, और इसके अलावा मंदेन अस्ट्रोजी के बात करें, तो प्राक्रितिक इंपक्त रहेगा, प्राक्रितिक आपदाएं रहेंगी, वह जन्रल इंपक्त रहेगा, जो पूरे विश्च उपर पड़ेगा, इसलिए र द्रहन काल के दोरां, आप सिरक मंत्रों का जाद करें, कोई भी मंत्र, ओम सुझाय नमा, ओम ग्री सुझाय नमा, कोई भी मंत्र यदी आप करेंगे, तो इससे आपको द्रहन का अनिश्च प्रभाव कम होता हुआ नोचर आता है, साथी द्रहन समाप्ति के बाद, आप पू इसी भी तरह के नोपीली चीज्व आप नाइस्तमाल करें। जितने भी रोगी हैं। जितने भी छोटे बच्चे हैं या बुरे हैं। उनके लिए घ्रहन में खाना भी नहीं माना जाता है। जो हम कहते हैं कि ग्रहन काल में कुछ कि इसका असर बहुत ज्यादा गर्ब में पढ़ने वाले बच्चे पर पढ़ता है और इसका नेगेटिव इंपक्स बचने के लिए गर्बती महिलाएं अपने पास एक नारियल रखने और नारियल रखने के बाद जब सूरी ग्रहन हो तो इस नारियल को आप पानी में बहा सक यह भी है कि जिस तरीके से लगातार हम फल पर बाद कर रहे हैं अब पांच मिनट हलाकि जो तस्वीरे आ रही इसमें बादलों में सूरी छिपा वा दिकरा लेकिन दस बच कर 15 मिनट भारत में टाइम टैक किया गया था क्या अब हम माले कि 10 बच के 15 मिनट से जो ग्रहों की स बदली के कारण से ग्रण का प्रभव कम नहीं हो जाएगा उत्तर पुदेश में सबसे पहले सहरनपुर की छेतर में ग्रण देखना चाहिए ऐसा बैज्ञाने भी मानते है ऐसा जोच्छी भी मानते है और सीधा सीधा है कि जैसे बदली है और बदली के होने के बाजबी भी आप कहीं भी सूरज बुखी का जो पौदा देखेंगे तो उसका जुकाओ एकदम नीची की तरफ हो जाएगा दस बचकर के पंदरा मुलट से लेकर के एक बचकर के उन्चास मुलट के काल खडबे सूर का प्रभाव उस पर नहीं पड़ेगा जिसके करण से जबकि अन्य दिनों की बदली में उसका जुकाओ सूरज की तरफ ही रहता है उस तरफ उसका पुष्व गूमता रहता है ऐसे जब चंद्रमा का ग्रहन पढ़ता है तो कुमदनी का पौदा होता कुमदनी का पौदा एकदम उड़ जा जाता है जिस सबे ग्रहन पढ़ता और जब ग्रहन समाप्त हो जाता तो फिर से खिल जाता चद्रमा के प्रकास तो इस प्रकार से प्रकत पर जब इसका प्रभाव पढ़ता है तो मनुष्य उससे कैसे अच्छूता रह सकता इसलिए मेरा सवाल यह था कि 10 बच कर 15 बिनट से जो ग्रहन लग रहा है हमने भारत वर्सकी कुंडली पर भी बात की थी चाइना से किस तरीके के हालाद बने हैं वो हमने देखा और आप लोगों ने बताया भी था कि ये ग्रहन चाइना के अच्छा नहीं है तो क्या हम मान सकत हैं कि 10 बच के 15 बिनट से चाइना का खराब वक्त चुरू और भारत का अच्छा वक्त चुरू एक दम आप देखिए कि जैसे जैसे ग्रहन नजदीक आता रहा है जैसे कल भी अमाउश्या का जो पर्व था तो अमाउश्या आज है कल भी थी कल जो थी वो पूजन की अमाउ है तो कल आप देख्यें दीरे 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 चाइना भी अपने त egal सारे चीजों को नर्ह ने लगा जिस ne сे यूट बोलने की जो प्रवती है ऑफ सामने आने लगी दुनिया के तमाउसारे देशो पर उसकी जो है जोटे पणं की क्यों एखुनने लगी भारत का प्रवाव", देशं के ये भारत की प्रगत्प चंकेत है तो भारत के लिए कहीने पणत्पूड होगा और चायना के लिए हमारे पड़ोशियों के लिए भली है उनके मन में हमारे पृतिविश रहे बनाज रहे एंसे है कि हमको बहुत कुछ नुक्सान पहुचा सकते हैं उनको आर्थिक समाजिक और तरह तरह की परिशानियों का सामना करना पड़ेगा बिल्कुल एसके तिवारी जी चीन के साथ साथ नेपाल भी एक नई शुनौती बना है तो अगर हम भारत की कुंडली की बात करें तो यह ज लोगों नहीं बताया था कि भारत की कुंडली मजबूत है और सूर्य ग्रहन का सर जो हमसे दुष्मनी पाल के बैठे पड़ोसी देश हैं उन पर बड़ा ख़तरनाक सावित होने जा रहा है कि देखिए यह जो ग्रहन है वो देश के पूर्वी भाग हैं जैसा कि हम लोगों कि वह चाइना के लिए नेपाल के लिए यमुना के किनारे धार हूं के लिए और ह include हैं उसका इसे कंदा पर यह होता है तो बहुत है जो यह देखिए और यह जो Can DO देश के मन में सतुर्था का भाव होगा वह ग्रहन हैं और कि सब्शकरी बहुत हैं और कि किसी भी मूर्चे पर किसी भी प्रकार के मूर्चे पर वो भारत से पराजित होंगे यह भारत के लिए हाँ यह जरूर है कि खर्चकारी जो अवस्य है लेकिन रक्षा के मामले में वो बिरोधियों को परास्त करने वाला होगा उनके अनिष्टकारी जो गतिविधियां हैं उन बहुत ही ज्यादा सैन मूर्चे के लिए विमारी को छोड़ दें तो जो वैश्विक गद्विधी है उस पर बहुत ही प्रभावकारी ग्रहन साबित होगा जो भी हमारे लिए जिनके मन में अनिश्टकारी अब वस्ता है उन देशों को पूर्वी भाग के जो देश हैं उनको निश्चित रूप से अपने कदम रोकने पड़ेंगे यह ग्रहन उनके लिए बहुत ही ज्यादा विनासकारी है बिल्कुल डॉक्टर हरलीन जी वी मारे साथ जुड़ गए हैं डॉक्टर हरलीन जी स्वागत है आपका जर्चा में ग्रहन का आरम हो चुका है तस्वीरें आ जाएंगे कुसी दिन और जैसे की बोला जाता है कि सूरे ग्रहन के बाद 15 दिन का तो असर रहता ही है और फिर उसके बाद एक और ग्रहन है थोड़ा सा तशकारी समय है भारत के लिए भारत वास्यों के लिए भी प्रॉब्लम आएंगी पर वो चली जाएंगी तो यह एक इ इमोशन पे असर परता है मेंटली आप ऐस तो अब दिखते है विचार पे ब्रें पर तो अगर राशो की बात करें तुम्हें राशियों का बिता दो दो तिन राशियों का परें मेश का एरीस का बताते हूं थोड़ा सा है डिलेटे आइस ड्या लगने की ज़रूरत है वहा जैमिनाई के लिए चोड़ से आंस में प्रब्लम हो सकती है तो यह चोट लगने बितुर के बाद और राशियों की बात करेंगे डॉक्टर हरलीन जी आचारे पदमेश जी अभी चर्चा में आचारे संजय वासुदे जुड़े थे उन्होंने कहा था कि जो ग्रहन की स्थिति सुतंदर भारत के लगने उबरश है अभी शुकरस्थ है शुकरस्थ केवल पचीस तारीक तक है पचीस से सुक्रमारगी हो जाएगा और चंदरमा में सनी की दसाचर लई है चंदरमा लोक तंदर का कारक है और सनी जो है जंता का कारक है जंता पने अंतरन करने की छमता है न बहुत बड़ा संकट नहीं है लेकिन कई लोगों को जो सामान बीमारियों से आयू के सीमा पर पहुंच गए उन्हें अपने स्वास्त के पर सचीत रहने की आउशक्ता है ब्रहस्पत भी परवर्टित हो जाएगा उन्तिस तारीक को यानि वक्री ब्रहस्पत 18 सितंबर तक रहेगा और 20 नॉवंबर को फिर से वो मकर रास में पर वशेगा है यहां केतु के साथ आ जाएगा और केतु के साथ 18 सितंबर तक का जो समय होगा वो थोड़ा सा धार्मिक प्रवत के लोगों के लिए भी राजनेतिक लोगों के लिए भी सावधानी रखने की आउशक्ता है बड़ बोले से उन्हें बचना चाहिए और अपने स्वास्त के प उन्हें बहुत बच कर चलने की ज़रूरत है हाँ कम से कम बाणी पर सयम रखें और ऐसा कुछ स्टेट्मन न दें ऐसा ही कुछ भाशा का प्रियोग न करें जो उनके लिए हित करना हो समाज के लिए हित करने हो मर्यादाओं का जरूर पालन करें इन दिनों में तमाम मठों में तमाम जगह पर विवाद की भी स्टितियां आएंगी तमाम सारी खास और से सितबर तक का जो पीरड है जब तक केतु और ब्रेस्पत की उती रहेगी तब यह तमाम प्रकार के समिस्या उत्पन होगी कहीं मंदरों को ले करके हो गए कहीं दू लोगों के लिए जिनकी खास और से ब्रश्यक लगने ब्रश्यक रासी है उन्हें विश्यस रूप से संपत के मामले में सचेत रहने की संपत्ति कैसे बढ़ेगी जो लोकल फार वोकल की बात कहीं जारी क्या उसके लिए अच्छा योग दिख रहा है उस पर भी बात करेंग कि एक साथ खाना बना के तो देखिए एक